हम इंडियन लोगों को चाय के बिना तो दिन बन ही नहीं सकता। सुबह सुत उठकर चाय, शाम को चाय, दोपहर में चाय, कोई गेस्ट आ गया तब भी चाय। तो हम चाय कोई भी नॉर्मली ऐसे बना देते हैं या फिर कभी सोचते हैं कि कितना, कैसे, किस तरह से हम इतना टेस्टी चाय बनाएँ ताकि मेहमानों को भी पसंद आए और हमें थोड़ी सी वाहवाही भी मिल जाए। और सर्दियों का तो मौसम सीज़न चालू हो गया है तो हम सर्दियों में भी सिर दर्द करता है या फिर कभी कभार ऐसा होता है, मन करता है थोड़ा चाय पी लूँ तो चाय तो चलिए हम सुपर डुपर टेस्टी एकदम जो मिलते हैं ना ठेले पर, ढाबे पर चाय, जो एकदम सुपर टेस्टी होता है। हम सोचते हैं काश यार हम घर पर ऐसे बना सकते। तो चलिए हम उसी तरीके का चाय बनाते हैं, कैसे वो लोग ढाबे वाले लोग चाय अच्छी बनाते हैं। तो चलिए हम उसी तरीके के चाय एकदम सुपर टेस्टी बनाते हैं चाय। और सर्दियों में तो इतना लाभकारी है ये चाय तो आप लोग इस चाय को ज़रूर बनाना और सबको पिलाना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस चाय के लिए सबसे पहले लेंगे हम सॉस पैन। तो सॉस पैन आप कोई भी ले लो, आप जो बनाते हो उससे हम इसमें पानी नाप देंगे। आपको जितनी चाय चाहिए उतने आप इसमें पानी डाल सकते हो। मैं करीब दो कप इसमें पानी डाल रही हूँ। तो दो कप मैंने इसमें पानी डाला। उसके बाद हम इसे गैस पर चढ़ा देंगे हाई फ्लेम पर। तो हम इसमें अभी चाय पत्ती या फिर कुछ भी नहीं डालेंगे अभी। अभी इसमें बॉयल आने देंगे। तो हाई फ्लेम पर इसे बॉयल आने देंगे पहले। इस पर मेन बात होता है ना कि लोग घबरा जाते हैं, एक ही साथ रख देते हैं चीनी चाय पत्ती और चले जाते हैं। तो ऐसा मत कीजिए क्योंकि स्वाद नहीं आता है। तो हमने ले लिया है ये तुलसी का पत्ता है, आठ दस पत्ते तुलसी के पत्ते हैं, एक इंच अदरक का टुकड़े और दो हरी इलायची। अब इन सबको हमने अच्छी तरीके से धो लिया है। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, कूटनी में कूट लेंगे इसको, एकदम बारीक फाइन पेस्ट बना लेंगे। दरदर फाइन पेस्ट बना सकते हो या फिर दरदरा सा भी कूट सकते हो। तो मैं एकदम बारीक पीस कूट लूँगी इसमें, एकदम दरदरा से थोड़ा ज़्यादा। तो इसे कूट लेंगे हम। उसके बाद क्या करेंगे हम, जो चाय इस तरीके से हम कूट लेंगे, इस तरीके से पेस्ट बन जाता है। अब हम क्या करेंगे, जो पानी उबल रहा था ना, तो पानी उबलने देंगे, उसमें अभी हम कुछ नहीं डालेंगे, यही प्रोसेस होता है इसका। तो हम इसमें अब डालेंगे जो हमने अदरक और अदरक इलायची और अदरक इलायची और जो हमने तुलसी के पत्ते कूट के डाले थे, उसमें इसमें डालकर और बॉयल आने देंगे। जैसे ही दूध दो मिनट बॉयल हो जाए, उसके बाद हम इसमें दूध डाल देंगे। तो हम दो कप चाय में दो कप दूध इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि जितनी क्वांटिटी में आपकी पानी रहती है उतनी क्वांटिटी में अगर आप दूध डालते हो तो सुपर टेस्टी चाय बनकर रेडी हो सकती है। तो अब हम उसे बॉयल आने देंगे, अच्छी तरीके से बॉयल हो जाए ताकि ताकि दूध जो है अच्छी तरीके से पक जाए। उसके बाद हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ करीब चार चम्मच के करीब। तो मैं इसमें चार चम्मच चीनी डाली हूँ क्योंकि हम मीठा ज़्यादा पीते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसमें मीठा बना सकते हो। क्योंकि मैंने चार आदमी के लिए चाय बनाए हैं, दो कप पानी और दो कप दूध, तो चार कप हो गए। तो हमने इसमें चार कप चीनी डाले हैं, तो आप अपने हिसाब से इसे कर सकते हो। उसके बाद दो तीन मिनट इसे हाई फ्लेम पर बॉयल होने देंगे। तो लास्ट में हम क्या करेंगे, इसमें चाय पत्ती डालेंगे। देखिए जैसे ही चाय पत्ती डालेंगे सारे दूध ऊपर आने लगेंगे। तो हम गैस को कर देंगे मीडियम। मैं इसमें करीब दो चम्मच चाय पत्ती डाली हूँ। आपके चाय पत्ती पर डिपेंड करता है कि वो किस तरह का चाय पत्ती है, उसी तरीका के कलर आएगा। तो मेरा चाय पत्ती थोड़ा अच्छा था तो मैंने दो कप ही, दो चम्मच ही इसमें चाय पत्ती डाला है। चाय पत्ती डालकर इसे अच्छी तरीके से मिला देंगे। और चाय को आप जितने ही हाई फ्लेम पर पकाओगे ना, उतना सुपर टेस्टी चाय बनकर रेडी होता है। तो सबसे पहले गैस को करेंगे हाई, उसके बाद हम इसमें खूब बॉयल आने देंगे। इस तरीके से पैन को हिलाते रहिएगा, क्योंकि अगर छोड़ देंगे तब तक चाय पूरी गिर जाएगा। तो पैन को हिलाते रहेंगे और उसके बाद तीन चार मिनट चार मिनट तक हाई फ्लेम पर खूब पकाइए इसको, ताकि अच्छी तरीके से ये पक जाए। गैस पर से उतार लीजिए चाय। अब चाय हम छान लेंगे। तो चलिए हम चाय को पीते हैं और इन्जॉय करते हैं। सर्दियों सर्दियों का मौसम तो चालू हो गया है। अब हमें सुबह शाम दोपहर जब मर्जी दिन भर में तो दस बार चाय पीते हैं। हम इंडियन लोगों का यही प्रॉब्लम होता है कि हम चाय बहुत ज़्यादा पीते हैं और इंडिया के लोग बहुत फेमस होते हैं चाय के लिए। तो चाय पीना और मेरी इस रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।